नमस्कार, स्वागत है आपका suniye sach में। मैं हूं नीलू व्यास और Satya Hindi डॉट कॉम का ये वो प्लेटफॉर्म है जहां से सोमवार से शनिवार मैं लाती हूं आपके लिए दिन भर की पांच बड़ी खबरें, खबरों के पीछे का विश्लेषण, उसके पीछे का सच, क्योंकि आपको जानना चाहिए सच। चलिए शुरुआत करते हैं आज की हेडलाइन से। फिर टली निर्भया के दोषियों की फांसी, कोर्ट देगा नई तारीख। आपकी मुफ्त योजनाओं की आलोचक बीजेपी ने दी फ्री सौगातें। उधर पाक मंत्री ने किया मोदी पर हमला, केजरीवाल ने दिया जवाब। और आर्थिक सर्वे 2020 और 21 में 6 से 6.5 प्रतिशत रहेगी आर्थिक वृद्धि दर। और केंद्रीय मंत्री हरदीप पुरी बोले, नियमों के परे कर सकते हैं काम। तो आइए इन सभी खबरों के बारे में आपको एक एक करके बताएंगे, उसके पीछे का विश्लेषण करेंगे, उसके पीछे का सच बताएंगे। लेकिन शुरुआत करते हैं आज की हमारी पहली बड़ी खबर से, और वो खबर है निर्भया रेप मामले में। निर्भया रेप केस के दोषियों की फांसी पर फिर रोक लगा दी गई है। दिल्ली कोर्ट ने कहा है कि अगले आदेश तक उनको फांसी नहीं दी जा सकती। दरअसल दोषियों के वकील ने दिल्ली कोर्ट में याचिका दाखिल कर कहा था कि उनके मुवक्किल विनय की दया याचिका लंबित है, ऐसे में एक फरवरी को फांसी नहीं दी जा सकती। बता दें, इससे पहले आज दोषी पवन की नाबालिग होने वाली पुनर्विचार याचिका को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया। तो हिंदी फिल्म का आपको एक डायलॉग याद होगा, तारीख पे तारीख। ये वही चीज़ अब निर्भया केस में भी देखी जा सकती है। अ, पहली जो डेट हमारे सामने फांसी को लेकर आई थी वो थी 22 जनवरी, उसके बाद एक डेट आई पहली फरवरी और उसके बाद अब फिर इनडेफिनिट पीरियड के लिए टाल दिया गया है। अभी तारीख फिर से आएगी नहीं। अब ये क्यों हो रहा है? क्योंकि जितने भी इसमें अभियुक्त हैं वो एक एक करके अपनी दया याचिका दायर कर रहे हैं और जाहिर सी बात है कि जो चारों अभियुक्त हैं उनकी अगर मर्सी पिटिशंस अगर पेंडिंग होती हैं तो पेंडिंग रहने के केस में आप उन्हें फांसी की सज़ा नहीं दे सकते। अब आप इसे क्या कहेंगे, प्रोसीजरल डीले या delay in the criminal justice system? और अगर हम डीले की बात करते हैं तो आज सवाल मर्सी पिटिशंस के ऊपर भी उठता है। हालांकि मर्सी पिटिशंस ह्यूमन राइट्स का एक हिस्सा माना जाता है और कहा जाता है कि जितने भी अभियुक्त हैं उन्हें लास्ट ऑप्शन अपना एग्जॉस्ट कर लेना चाहिए, उसके बाद ही फांसी की सज़ा दी जाएगी। लेकिन आज उस परिवार का क्या, निर्भया की मां आशा देवी आज रो रही थी और उन्हें उनके लिए एक मायूसी की बात थी क्योंकि उनको लग रहा था कि जल्द से जल्द जो सारे रेप अक्यूज्ड हैं उनको फांसी मिलेगी। लेकिन अब ये देखा जा रहा है कि जो प्रोसीजरल डीलेज हैं उनको लेकर इसमें और देरी हो रही है। यानी कि आप ये सोच लीजिए कि जो 2012 में जो बलात्कार निर्भया का हुआ था, आज 2020 यानी कि ऑलमोस्ट 8 साल हो गए हैं, लेकिन अभी भी क्या उन अभियुक्तों को फांसी मिलेगी या नहीं मिलेगी, इस पर अभी कहना मुश्किल है, क्योंकि अगर जो दोषियों के वकील हैं उन्होंने बिल्कुल आज चुनौती भरे आवाज़ में आशा देवी के लिए उन्होंने कहा था कि इन लोगों को फांसी नहीं मिल सकती, यानी कि वो जो उनके दोषियों के वकील हैं वो पूरी तरह से आश्वस्त हैं इस बात के लिए कि किसी न किसी तरीके से फांसी पर वो रोक लगा लेंगे। अब इसे आप क्या कहेंगे? ये एक डीमो डीमोटिवेशन है खासकर निर्भया के परिवार के लिए और उन तमाम परिवारों के लिए जिनकी जिनकी बहू, जिनकी बेटियों के साथ बलात्कार हुआ है। आज उनके लिए भी एक मायूसी की बात है कि इतना हाई प्रोफाइल केस में अगर इतना डीले हो सकता है तो एक आम इंसान का क्या होगा, उसे न्याय कैसे मिलेगा। लेकिन फिलहाल जो निर्भया केस का जो मामला है उसमें अभी फिलहाल दोषियों की जो फांसी की सज़ा है वो फिर से टल गई है। अब निगाहें टिकी होंगी कि कब अगली तारीख मिलती है और फिर सबसे बड़ा सवाल कि क्या उस तारीख में उन दोषियों को वाकई में क्या फांसी की सज़ा मिलेगी या नहीं मिलेगी। यह है हमारे भारत की न्यायिक प्रक्रिया। इस पर आप ज़रूर कमेंट करिएगा। और आइए मैं आपको दूसरी खबर की ओर लेके चलती हूँ। दिल्ली चुनाव से पहले आज बीजेपी ने अपना घोषणा पत्र जारी कर दिया। जारी घोषणा पत्र में बीजेपी ने नवी कक्षा की छात्राओं को साइकिल, गरीब विधवा मां को बेटी की शादी के लिए इक्यावन हजार रुपए देंगे, कॉलेज जाने वाली गरीब छात्राओं को इलेक्ट्रिक स्कूटी, हर घर नल योजना से घरों में शुद्ध पानी पहुंचाने जैसे वादे किए हैं। इसके अलावा जिन लोगों को पहले सस्ता गेहूं मिलता था उन्हें दो रुपए प्रति किलो आटा भी देने का वादा किया है। तो आज बीजेपी आज एक लंबी फेहरिस्त अपनी निकाल कर लेकर आई है और चुनाव के ठीक आज इकतीस तारीख है, आज से ठीक सात दिन बाद वोटिंग होनी है और सात दिन पहले बीजेपी ने अपनी एक लिस्ट सामने की है कि ये ये चीज़ें हम दिल्ली के वोटरों को फ्री में देंगे। और इन जो फ्री बीज की जो लिस्ट है वो मैंने आपको बता दी कि नवी की कक्षा की छात्राओं के लिए साइकिल, आटा, हर घर नल, ये सब से सारी बातें की गई हैं। लेकिन आज सवाल ये उठता है कि क्या बीजेपी उन सारी पार्टियों से अलग है जो एक फ्रीबी कल्चर में विश्वास करते हैं, जो फ्री की सौगातें लोगों को देते हैं। आपको ध्यान होगा कि कुछ दिन पहले जब गौतम गंभीर जो ईस्ट दिल्ली के एमपी हैं, उन्होंने जो आम आदमी पार्टी की जो फ्रीबी सर्विसेज हैं, जैसे कि फ्री बिजली, फ्री पानी, free wifi, free metro rides महिलाओं के लिए, इनकी बड़ी कड़ी आलोचना की थी और कहा था कि ये फ्री भी से विकास नहीं होगा, इस तरीके की बातें की थी। उस पर Manoj Tiwari ने भी बहुत सारी टिप्पणी की थी। तो आज फ्रीबी कल्चर की आलोचना करने वाली बीजेपी की आज ऐसी क्या मजबूरी हो गई कि उन्हें भी फ्रीबी कल्चर अनाउंस करना पड़ा, उन्हें भी फ्री की सौगातें अनाउंस करनी पड़ी। कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि बीजेपी को डर है कि वोटर को वो लुभा नहीं पाएगी। इस बार बीजेपी की हो सकता है दाल न गल पाए, इसलिए उनकी स्ट्रैटेजी क्या थी, पहले हिंदू वर्सेस मुसलमान का चुनाव बनाया गया, शाहीन बाग को लेकर जो एपिसेंटर था, नागरिकता कानून को लेकर, तो हिंदू वर्सेस मुस्लिम्स का जो एक नफरत का माहौल था वोटर्स को पोलराइज करने के लिए, वो एक स्ट्रैटेजी रही। और दूसरी स्ट्रैटेजी है फ्रीबी कल्चर की। अब ये दोनों का अगर आप कॉम्बिनेशन देखें तो अब इसकी तुलना आम आदमी पार्टी से ज़रूर की जाएगी, क्योंकि कांग्रेस इस समय रेस में बहुत पीछे नजर आ रही है और असली लड़ाई जो दिल्ली की है वो आम आदमी पार्टी और बीजेपी के बीच में है। तो अब किसका फ्रीबी ज़्यादा निखर कर आएगा ये देखने वाली बात है, ये वोटर को डिसाइड करना है। और अगर जैसा केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि फ्रीबीज देने से बात नहीं बनती बल्कि दिल्ली के विकास की भी बात करनी चाहिए, ऐसा नितिन गडकरी ने आज मैनिफेस्टो रिलीज के टाइम कहा था। तो अब यही देखना होगा कि दिल्ली की जो जनता है, पढ़ी लिखी जनता मानी जाती है, क्या वो फ्रीबी, हालांकि मुफ्त की मिली हुई चीज़ें किसी को बुरी नहीं लगती, लेकिन आप किस मुद्दे पर अपना वोट डालने जाएंगे वो आज उस बात की अहमियत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक तरफ चल, चल रही है संविधान के लिए लड़ाई और दूसरी तरफ वोटरों को लोक लुभावन तरीके जितनी भी चीज़ें हैं वो उनके सामने प्रस्तुत की जा रही हैं। तो अब देखना होगा कि किस मुद्दे पर दिल्ली की जनता वोट करती है। लेकिन फिलहाल आज ठीक सात दिन पहले बीजेपी ने अपना मैनिफेस्टो रिलीज कर दिया है और उसने ये साबित कर दिया है कि वो भी आम आदमी पार्टी की ही तरह एक पार्टी है। बीजेपी इस बात के लिए कहती है कि a party with a difference, यानी कि वो एक अलग पार्टी है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि वो पार्टी विद अ डिफरेंस है, क्योंकि चाहे वो उनकी स्ट्रैटेजी हो, चाहे वो फ्रीबी कल्चर हो, वो बाकी किसी भी पार्टी की तरह ही अपने आप को फंक्शन करती हुई दिखती है। आइए तीसरी खबर की ओर रुख करते हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने पाकिस्तान के मंत्री फवाद चौधरी पर हमला बोला है। उन्होंने चौधरी को भारत के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप न करने की भी हिदायत दी है। बता दें, चौधरी ने दिल्ली चुनाव को लेकर पीएम मोदी पर निशाना साधा था, जिसके बाद केजरीवाल ने प्रतिक्रिया देते हुए लिखा कि नरेंद्र मोदी मोदी जी भारत के प्रधानमंत्री हैं, मेरे भी प्रधानमंत्री हैं। दिल्ली का चुनाव भारत का आंतरिक मसला है और हमें आतंकवाद का सबसे बड़े प्रायोजकों का हस्तक्षेप बर्दाश्त नहीं है। पाकिस्तान जितनी कोशिश कर ले, इस देश की एकता पर प्रहार नहीं कर सकता है। तो Fawad Khan science and technology minister हैं पाकिस्तान के, और उन्होंने दिल्ली में जो शाहीन बाग में जो प्रोटेस्ट चल रहे हैं नागरिकता कानून को लेकर और कश्मीर के मुद्दों पर भी, उन्होंने कहा कि इस बार बीजेपी के लिए ये चुनाव जीतना मुश्किल होगा। लेकिन सबसे हैरान करने वाला जो रिएक्शन था वो था Arvind Kejriwal का, यानी कि दिल्ली के मुख्यमंत्री का। आज चुनाव के ठीक सात दिन पहले उन्होंने ये साबित कर दिया कि वो शायद नरेंद्र मोदी से ज़्यादा बड़े स्टेट्समैन हैं। उन्होंने ये दिखा दिया कि भले ही पूरा देश नरेंद्र मोदी की आलोचना कर रहा हो, लेकिन जब दुश्मन देश यानी कि पाकिस्तान का कोई एक मंत्री अगर दिल्ली के चुनाव के बारे में टिप्पणी करता है तो वो आगे बढ़कर अपने ही प्रधानमंत्री का बीच बचाव करते हैं और उन्हें प्रोटेक्ट करने की कोशिश करते हैं। और उनका ये कहना कि वो हमारे भी प्रधानमंत्री हैं और जो दिल्ली का चुनाव है वो एक आंतरिक मसला है, आज Arvind Kejriwal की पॉलिटिकल मैच्योरिटी को दर्शाता है, लेकिन साथ में ही बीजेपी के लिए इंट्रोस्पेक्शन की बात है, यानी कि वो खुद में मंथन करें कि जब वो केजरीवाल को टेररिस्ट बताते हैं बीजेपी के लोग, केजरीवाल को एंटी नेशनल बताया जाता है, तो आज वही एंटी नेशनल आज नरेंद्र मोदी के सपोर्ट में नजर आया और उसने इंटरनेशनल स्टेज पर भी अपनी एक पैठ बना लिया Arvind Kejriwal ने, और उन्होंने ये दिखा दिया कि ग्लोबल स्टेज पर जब बात आती है तो उनसे बड़ा नेशनल कोई नहीं, भले उनकी प्रतिद्वंदी पार्टी हो बीजेपी लोकल चुनाव में यानी कि असेंबली के चुनाव में, लेकिन जब इंटरनेशनल तरीके से जब इंटरनेशनल स्टेज पर जब बात आती है तो भारत उनका देश है, नरेंद्र मोदी उनके प्रधानमंत्री हैं और सारी राजनीति, इतनी एसिडिक राजनीति जो रोज़ के लेवल पर चलती है, आज उन्होंने किनारे कर दिया और ये बता दिया कि आज वो कहीं ना कहीं अपने आप को उन्होंने एक बड़ा स्टेट्समैन साबित किया है। तो ये है राजनीति, और अगर पॉजिटिव पहलू दिखते हैं तो उसके नेगेटिव पहलू भी दिखते हैं, लेकिन आज फिलहाल Arvind Kejriwal ने अपनी एक पॉजिटिव पॉलिटिक्स और पॉलिटिक्स ऑफ पॉजिटिव पॉजिटिविटी अगर मैं कहूं तो वो दिखाया है। आइए अब अगली खबर की ओर रुख करते हैं। वर्ष 2019-2020 का इकोनॉमिक सर्वे या आर्थिक सर्वेक्षण संसद में पेश कर दिया गया। इस सर्वे रिपोर्ट में देश की अर्थव्यवस्था को लेकर कई अहम आंकड़े पेश किए गए हैं। रिपोर्ट में बताया गया है कि वित्त वर्ष 2020-21 में जीडीपी ग्रोथ रेट 6 से लेकर 6.5 फीसदी के बीच रहेगी। वहीं सर्वे में कहा गया कि 2019 और 20 में वृद्धि कम से कम 5% रहने का अनुमान है। चालू वित्त वर्ष की सितंबर तिमाही में वृद्धि दर घटकर 4.5% पर आ गई थी। तो इकोनॉमिक सर्वे आज ठीक यूनियन बजट के एक दिन पहले इकोनॉमिक सर्वे को रिलीज किया जाता है और इकोनॉमिक सर्वे भारत सरकार का वो डॉक्यूमेंट है जो पूरे साल की जो अर्थव्यवस्था की हालत है उसका एक आईना होता है कि पूरे साल में हमारी जो इकोनॉमी की क्या हालत रही वो बताता है इकोनॉमिक सर्वे। और जो सबसे बड़ी बात जो इसमें निकल के आई है कि इकोनॉमिक सर्वे का कहना है कि जो हमारी ग्रोथ रेट है वो 6 से 6.5 तक में रहेगी, लेकिन जो अभी के फिगर्स आए हैं और जो आईएमएफ ने भी प्रोजेक्ट किया था वो 4.5 का था। लेकिन इकोनॉमिक सर्वे भले ही छः दशमलव और छः और 6.5 के बीच की ग्रोथ रेट की बात कर रही हो, लेकिन आज सबसे बड़ा सवाल ये है कि कल जब यूनियन बजट आएगा तो क्या निर्मला सीतारमन कुछ नए रिफॉर्म्स का अनाउंसमेंट करेंगी, जीएसटी को लेकर क्या बात होगी, जितने भी सेक्टर्स हैं चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग हो, कृषि हो, डिफेंस हो, सर्विसेज सेक्टर हो, टूरिज्म हो, हेल्थ हो, इन सारे सेक्टर्स के लिए किस तरीके के अनाउंसमेंट्स आएंगे। और सबसे बड़ा जो मुद्दा है वो रोजगार का मुद्दा है। अभी हाल में ही एक सर्वे के बारे में मैंने आपको बताया था जिसमें कहा गया था कि 7 सेक्टरों को अगर आप मिलाएं तो उन 7 सेक्टरों के अक्रॉस 3.4 करोड़ नौकरियां लोगों की गई हैं। तो एक नेगेटिव सेंटिमेंट है लोगों में। इकोनॉमिक सर्वे भले ही एक गवर्नमेंट का डॉक्यूमेंट है और वो अपने आप में एक हालत बयान कर रहा हो, लेकिन जो ग्राउंड पे जो हालात हैं वो अच्छे नहीं नज़र आ रहे हैं जहां तक भारत की अर्थव्यवस्था का सवाल है। कल मैं एक स्पेशलिस्ट, एक जो इकोनॉमिस्ट थे जिनका मैंने इंटरव्यू भी किया और उन्होंने, उम्मीद है आपने देखा होगा उसे Satya Hindi डॉट कॉम पर, तो उन्होंने कहा कि अभी जो ट्रेंड है उसके हिसाब से हमें फिस्कल डेफिसिट की बातें नहीं करनी चाहिए, लेकिन हम इस बात की उम्मीद ज़रूर कर रहे हैं कि कल निर्मला सीतारमन कुछ मुख्य अनाउंसमेंट्स लेकर आएंगी जिसकी वजह से कुछ पॉजिटिव रिएक्शन लोगों के बीच में देखा जा सकेगा। लेकिन सबसे बड़ा जो मुद्दा है, जैसा मैंने कहा, रोजगार, तो रोजगार किन किन सेक्टर से आएगा कल देखेंगे कि क्या निर्मला सीतारमन अपने बजट में क्या अनाउंस करती हैं। तो आप Satya Hindi के साथ बने रहिएगा कल भी। और आइए अब अपनी पांचवी खबर की ओर मैं रुख करती हूँ। नागरिक विमानन मंत्री Hardeep Singh Puri का मानना है कि विमान यात्रियों को दंडित करने के लिए नियम कानून से परे जाकर भी उन्हें सजा दी जा सकती है। Stand up comedian Kunal Kamra को हवाई यात्रा पर रोक लगाने के चार हवाई कंपनियों के फैसले पर मंत्री ने ये कहा था। अब इस पर आप क्या कहेंगे? हरदीप पुरी नागरिक उड्डयन मंत्री हैं, यानी कि सिविल एविएशन मिनिस्टर हैं। जब Kunal Kamra का एपिसोड जब अर्नब गोस्वामी के साथ आया कि उन्होंने ज़बरदस्ती उसको हैकल करने की कोशिश किया और वो वीडियो जब वायरल हुआ, तो हरदीप पुरी ने तुरंत एक ट्वीट किया और उस ट्वीट के बेसिस पे सारी एयरलाइंस ने Kunal Kamra को नो फ्लाई लिस्ट में डाल दिया। जबकि नियम ऐसा नहीं कहते। नियम ये कहते हैं, नियम में तीन लेवल्स हैं, level one, level two, level three, यानी कि तीन तीन महीने की सज़ा, फिर छः महीने की सज़ा और फिर दो साल की सज़ा। लेकिन आज सवाल ये उठता है कि आपने नियम कानून को ताक पर रखकर Kunal Kamra को आज नो फ्लाई लिस्ट में डाल दिया और उसके बाद आपने रूल्स नहीं फॉलो किए और फिर केंद्रीय मंत्री हरदीप पुरी इस बात को कहते हैं कि नियम को हम ताक पर रख सकते हैं। जब ऐसे केसेस सामने आते हैं तो हम नियम कानून को नहीं मानते और नियम कानून को ताक पर रखकर हम ये सारी इस तरीके का हम एक्शन ले सकते हैं। तो आज हरदीप पुरी का इस बात को कहना क्या बेसिस है? आज क्या इस बात को नहीं दर्शाता कि बीजेपी सरकार के जितने भी मंत्री हैं वो किसी संविधान में, वो किसी रूल ऑफ लॉ में नहीं बिलीव करते? उधर देखिए आप, अनुराग ठाकुर ने क्या बोला कि देशद्रोहियों को गोली मार दो। उसके बाद प्रवेश वर्मा क्या कहते हैं, इधर फिर एक केंद्रीय मंत्री क्या बोल रहे हैं कि हम सारे नियम और कानून को ताक पर हम रखकर ऐसे एक्शंस ले सकते हैं। तो ये अथॉरिटेरियन रजीम नहीं है तो और क्या है, जिसमें जो रजीम न संविधान में विश्वास करती है, ना किसी नियम कानून में विश्वास करती है, और अगर नियम कानून है भी तो उनको उनका उल्लंघन वो करने की कोशिश करती है, और सिर्फ कोशिश ही नहीं बल्कि डंके की चोट पर कोशिश करती है। और हरदीप पुरी का इस बात को कहना कि हम रूल्स के बियॉन्ड जाकर हम इस तरीके का एक्शन ले सकते हैं, तो वो किस बात का वो किस बात को रिफ्लेक्ट करता है? वो ये कह रहे हैं कि Kunal Kamra ही गलत है और अर्नब गोस्वामी सही थे। और अर्नब की भी अगर हम बात ना करें तो उनका ये कहना है कि एयरलाइंस एयरलाइंस को उन्होंने जिस तरीके से एक डायरेक्शन दिया, तो आज सवाल ये उठता है कि क्या एक केंद्रीय मंत्री को इस बात का हक है कि वो एयरलाइंस को बोले कि आप रूल्स मत फॉलो करिए और बिना रूल्स फॉलो किए आप किसी भी पैसेंजर के खिलाफ आप एक्शन ले लीजिए। और भला हो उस इंडिगो के पायलट का जिसने कि इस बात को कहा कि नहीं, ये जो एक्शन Kunal Kamra के साथ लिया गया, उनके अगेंस्ट लिया गया, वो अपने आप में गलत है क्योंकि उन्होंने कंप्लेंट नहीं की थी। और अगर रूल्स की आप पड़ताल करें तो उसकी सबसे पहली जो रिक्वायरमेंट है वो ये है कि एक कंप्लेंट जाती है और उस कंप्लेंट के बेसिस पर फिर एक्शन लिया जाता है। यहाँ पे ना तो कंप्लेंट थी और ना ही किसी तरीके की कोई शिकायत, लेकिन एक यूनिलैटरल एक तरफा डिसीजन से Kunal Kamra को नो फ्लाई लिस्ट जोन में डाल दिया गया। तो अब आप हरी हरदीप पुरी से आप क्या कहेंगे? आप जो भी हरदीप पुरी से कहना चाहते हैं उसको अपने कमेंट्स और सजेशंस में जरूर डालिएगा। लेकिन फिलहाल ये सरकार के जो मंत्री हैं ये ना संविधान में विश्वास करते हैं और ना किसी नियम और कानून के। नियम कानून होते भी हैं तो वो सिर्फ पेपर में हैं जिनमें वो विश्वास नहीं करते। तो मेरी तरफ से पांच बड़ी खबरों में इतना ही। मेरा ट्विटर हैंडल @Neelu317, उस पर जरूर लिखिएगा, बताइएगा आपको मेरा एनालिसिस कैसा लगा। इसी बेबाकी के साथ सुनाती रहूंगी सच। नमस्कार।
Satya Hindi के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।